Hi everyone and welcome to Candid Treat. तो अगर आप भी कुछ बहुत ही हेल्दी सा और Quick and easy बनने वाली रेसिपी breakfast में बनाना चाहते हैं then this recipe is perfect for you. तो आज हम बनाने वाले हैं plum chia Pudding. तो इसके लिए आपको थोड़े से प्लम चाहिए। यहाँ मैंने दो ही लिया है क्योंकि मुझे कम बनाना था। आप जितना भी ज़्यादा बनाना चाहें उस हिसाब से आप प्लम ले सकते हैं। तो सबसे पहले तो इन प्लम्स को अच्छे से धो करके काट लेना है, बहुत ज़्यादा छोटा भी नहीं काटना है। उसके बाद इसमें थोड़ा सा शुगर डालना है, दो से तीन टेबलस्पून, और दो से तीन टेबलस्पून के करीब पानी डालना है। अगर आप शुगर अवॉइड करना चाहते हैं तो आप इसमें हनी भी यूज़ कर सकते हैं या फिर ब्राउन शुगर भी यूज़ कर सकते हैं। एंड उसके बाद प्लम को हमें कुक करना है दस मिनट के लिए या फिर थोड़ा ज़्यादा या कम हो सकता है। मीडियम टू हाई फ्लेम पर कुक करेंगे और आप देख सकते हो कि ये अच्छे से थोड़ा सा मशी हो गया है और इसका जो सिरप है वो भी काफ़ी अच्छा बन गया है। उसके बाद इसको रख दे थोड़ा सा ठंडा होने के लिए और अब हम इसको यूज़ कर सकते हैं अपनी पुडिंग के लिए। एंड now chia pudding बनाने के लिए हमें चाहिए फ्रेश योगर्ट। तो यहाँ आपको फ्रेश दही लेनी है और इसके बाद इसमें डालेंगे चार से पाँच टेबलस्पून के करीब chia seeds और फिर थोड़ा सा फ्लेवर, स्वीटनेस और कलर देने के लिए हम प्लम का सिरप यूज़ करेंगे दो से तीन टेबलस्पून के करीब। उसके बाद इसको अच्छे से करना है मिक्स। सो chia seeds को अच्छे से मिक्स करने के बाद एक ग्लास लेना है या फिर आप एक बोल भी ले सकते हैं। उसमें डालेंगे पहले Chia Pudding और यहाँ मैंने थोड़ा सा प्लेन योगर्ट भी यूज़ किया है जिससे कि स्वीटनेस अच्छे से बैलेंस हो जाए, क्योंकि हम यहाँ कॉम्पोट भी यूज़ करेंगे प्लम वाली, तो उससे क्या होगा कि बहुत ज़्यादा स्वीटनेस आपको एक बाइट में नहीं मिलेगी। उसके बाद थोड़ा सा डालेंगे प्लम कॉम्पोट और थोड़ा सा सिरप भी डालेंगे। वैसे मैंने सिरप को पहले ही यूज़ कर लिया है Chia Pudding में। और फिर से सेम लेयर्स को रिपीट करना है और इसको रख देना है फ्रिज में दो से तीन घंटे के लिए या फिर रात भर के लिए। So this is a perfect breakfast recipe and you can use this recipe अगर आप वेट लूज़ करना चाहते हो या फिर बहुत ही लाइट और हल्का खाना चाहते हो कुछ। So must try this recipe and enjoy.